इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा जहिन साथियों केंद्र की सेना विरोधी मोधी सरकार 29 अक्टूबर 2020 को एक प्रस्ताव लेकर आई जब मैं सेना विरोधी सरकार कह रही है तो आप समझ दीजेगा ये प्रस्ताव भी हमारी सेना के खिलाफ लाया गया है इस प्रस्ताव में कहा गया है कि सैना के जवानों की जो पेंशन है उसे आधा किया जाता है यानि कि अगर किसी को अब तक पेंशन 50,000 रुपे मिल रहे थी उसे सीधा 25,000 किया जा रहा है नमबर एक नमबर दो सैना से रिटायर होने के बाद आप किसी भी दूसरी सेवा में जा सकते थे ऐसा प्रवधान था लेकिन उसे भी बदल दिया गया है आप सक्रिय सेवा में सैना में रहने के बाद आप किसी दूसरे विकल को आप नहीं चुन सकते ऐसा प्रस्ताव इसमें क प्रदान मंत्री जी के पास अपना 8500 करोड के जहाज खरीदने के लिए पैसा है अपने विग्यापनों पर परचाद परसाद पर खर्च करने के लिए 7500 करोड है लेकिन सैना के जवानों की पेंशन आदी की जा रही है उनकी भरतियां जो रिक्त खालिस्ताने नहीं भरे जा इसके इलावा उनकी जो केंटीन पे जो उने खानी का समान मिलता था उस पर भी सीमा लगा दी गई है अभी तक सर्दिया शुरू हो चुकि है लद्दाक और स्याचिंग बरफाली बरफीली चोटियों पे हमारे जो जवान बैठे उनकी पर अभी तक गरम कपड़े टेंट जूते, जैकेट्स, ऑक्सिजन सिलंडर नहीं पोचे हैं अभी तक जब मैं आपसे बात कर रही हो आप समझ रहे हैं ये मैंने केरी पारलिमेंट के अंदर जो है सीजी की रिपोर्ट ओडिट में कहा गया है मैं आप सभी से कहूंगी ये हमारी सैना के जवानों के साथ बहु लेकिन जब देश पर चोट आती है तो ये जवान सरहदों पर खड़ा मिलता है और आज उसी के ओपर चोट की जा रही है आप और हम नहीं बोलेंगे तो कौन बोलेगा और कब बोलेगा आवाज उठाए ताकि केंदर की मोधी सरकार अपने इस परस्ताव को वापिस लेने पर मजब बोलेगा जया ये जब हावट